Namaskaar Dosto, मैं हूं जगराम सिंह और आप सभी का स्वागत है YouTube channel JVS Gyan TV पर। दोस्तों, मनुष्य के जीवन में जन्म से लेकर मृत्यु तक पवित्र 16 प्रकार के संस्कार संपन्न किए जाते हैं। इन सभी 16 प्रकार के संस्कारों में vivah संस्कार एक सबसे महत्वपूर्ण संस्कार माना जाता है, जिसे बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। Vivah संस्कार संपन्न होते समय लड़का और लड़की दोनों एक साथ अपने धर्म का पालन करते हुए जीवन रूपी गाड़ी को सुचारू रूप से चलाने के लिए दृढ़ संकल्प लेते हैं और उन दोनों का सृष्टि के विकास में भी महत्वपूर्ण योगदान होता है। दोस्तों, आज हम आपको अंग्रेजी अल्फ़ाबेट ABCDE के जरिए एक ऐसा अचूक formula बताने जा रहा हूं जिसे आज तक आपने कभी नहीं सुना होगा और इसी फार्मूले के द्वारा आप अपने jeevansaathi का सही से चुनाव कर सकते हैं, जिससे कि आपका जीवन सुखमय तरीके से बीत सके। तो चलिए शुरू करते हैं। तो मेरे दोस्तों, अगर आप अंग्रेजी अल्फ़ाबेट ABCDE के इस फॉर्मूले का सही अर्थ समझने के लिए मेरे इस वीडियो को अंत तक देखते रहेंगे तो ज़रूर आप एक ऐसा jeevansaathi सेलेक्ट कर सकते हैं जिसके साथ आप अपनी ज़िंदगी हंसी खुशी के साथ बिता सकते हैं। दोस्तों, फॉर्मूले का पहला अक्षर है ए, यानी कि A for Age, जिसका अर्थ है उम्र से। दोस्तों, जब हम किसी को अपना jeevansaathi बनाते हैं उस समय हमें यह ध्यान रखना होगा कि हम दोनों की उम्र का डिफरेंस कितना है। मान लेते हैं कि इस समय किसी लड़की की उम्र 20 वर्ष है और लड़के की उम्र 40 वर्ष, और आगे चलकर जब लड़की की उम्र होगी 40 वर्ष, उस समय लड़के की उम्र होगी 60 वर्ष। कहने का मतलब यह है कि उन दोनों में उम्र का काफ़ी डिफरेंस होगा, यानी कि जब लड़की जवान होगी उस समय लड़के की उम्र ढल चुकी होगी, जिससे दोनों की marriage लाइफ खराब हो सकती है। इसलिए शादी करने से पहले आप दोनों को यह ध्यान रखना होगा कि उम्र में 3 से 4 साल का ही डिफरेंस हो। दोस्तों, फॉर्मूले का दूसरा अक्षर है बी, यानी कि B for Beautiful, जिसका अर्थ है सुंदरता से। जब हम किसी को अपना life partner बनाते हैं उस समय हमें यह जरूर देखना चाहिए कि लड़का और लड़की की सुंदरता एक दूसरे से मेल खाती है या नहीं। हमारे कहने का पर्पज है कि सुंदरता का मतलब गोरा होना नहीं है। गोरा या काला तो दो तरह के कलर हैं। इंसान गोरा या काला हो सकता है, लेकिन यहाँ हम बात कर रहे हैं रियल ब्यूटी की, जो कि आती है अपने दिल में दूसरों के प्रति दया, सज्जनता और प्रेम का भाव रखने से। अगर आप दूसरों के चेहरे पर मुस्कान लाते हैं और उनकी निस्वार्थ भाव से सेवा करते हैं तो यह सब आपको अट्रैक्टिव बनाते हैं और लोग आपको पसंद करने लगते हैं। जैसे कि कोरोना वायरस महामारी के मुश्किल भरे समय में sonu sood लोगों की निस्वार्थ भाव से मदद कर रहे हैं, जो कि उन्हें फिल्मों में विलेन होने के बावजूद भी असल ज़िंदगी का रियल हीरो बनाता है। फॉर्मूले का तीसरा अक्षर है सी, यानी कि सी फॉर character, जिसका अर्थ है चरित्र से। चरित्र किसी भी व्यक्ति के व्यवहार को दर्शाता है, जिसका अच्छा होना शादी करने वाले लड़का और लड़की दोनों के लिए बहुत ज़रूरी है। अगर आप गलत चाल चलन वाले जीवन साथी को चुन लेते हैं तो आप ज़िंदगी भर परेशान हो सकते हैं और गृह कलेश में फंसकर बर्बाद हो सकते हैं। इसीलिए life partner बनाने से पहले उसके चरित्र और आचरण को भली भांति समझ लेना चाहिए, जिससे कि जीवन में पछताना न पड़े और आप हैप्पी marriage लाइफ जी सकें। इसी प्रकार फॉर्मूले का चौथा महत्वपूर्ण अक्षर है डी, यानी कि D for Development, जिसका अर्थ है विकास से। जब हम किसी को अपना life partner बनाते हैं तो उस समय हमें यह देखना होगा कि उसने अपने जीवन में अभी तक कितना विकास किया है, यानी कि उसने अभी तक समाज में सम्मान कमाया है या नहीं, और उसकी सोच कैसी है और वह जीवन में आगे बढ़ने के लिए क्या कर रहा है। फॉर्मूले का आखिरी अक्षर है ई, यानी कि E for Education, जिसका अर्थ है शिक्षा से। जब आप अभी तक बताए गए इन चारों पॉइंट से सेटिस्फाइड हो जाते हैं, तब आपको यह भी देखना चाहिए कि उसका एजुकेशन स्टेटस क्या है, यानी कि उसकी शिक्षा आपकी शिक्षा को वैल्यू प्रदान करती है या नहीं।
अब आप लोग सोच रहे होंगे कि मैंने शिक्षा को लास्ट में क्यों रखा, जबकि शिक्षा तो बहुत ज़रूरी है। तो मैं आपको बता दूं, यहाँ हम शादी के लिए जीवन साथी के चुनाव की बात कर रहे हैं, जिसके लिए एजुकेशन पहले बताए गए इन चार पॉइंट से ज़्यादा मायने नहीं रखती है। आप सोचकर देखिए, अगर आप ABCD पॉइंट्स को महत्व न देकर केवल एजुकेशन की वजह से किसी को अपना जीवन साथी चुन लेते हैं तो क्या आपकी marriage लाइफ सही से चल पाएगी? मेरे हिसाब से तो नहीं। आपको एक साथ पांचों पॉइंट बता देते हैं। A for age, B for beautiful, C for character, D for development और E for education. इस ABCDE के फॉर्मूले को ध्यान में रखें और अच्छे जीवन साथी का चुनाव कर हैप्पी marriage लाइफ जिएं। धन्यवाद।